प्रोडक्ट ग्रुप मैनेज आपको बहुत काम आ सकता है FullStack Inventory में। जैसे अगर आप प्रोडक्ट्स में जाते हो तो आप ये देखिए, ये पार्ट्स कैटेगरी में हमारे चार प्रोडक्ट्स है या कई सारे और भी हो सकते हैं, बट हम चाहते हैं कि इस चार का एक ग्रुप बन जाए ताकि हम जब भी इनवर्ड आउटवर्ड करें तो हमें एक एक आइटम इस तरीके से सिलेक्ट ना करना पड़े। जैसे अगर कोई एंट्री करनी है जिसमें हमेशा कस्टमर को ये चार प्रोडक्ट्स लगते हैं तो आपको हर बार ये चार प्रोडक्ट सिलेक्ट करने की अब ज़रूरत नहीं है, आप सिलेक्ट ग्रुप का ऑप्शन यूज कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से हम सिलेक्ट ग्रुप का ऑप्शन जो है यूज कर सकते हैं। अब क्या करेंगे, ग्रुप क्रिएट करेंगे। नेविगेशन में आपको ऑप्शन मिलता है प्रोडक्ट ग्रुप्स मैनेज का फर्स्ट ऑप्शन। इस ऑप्शन को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे प्रोडक्ट ग्रुप्स आसानी से क्रिएट करते आएंगे। क्रिएट ग्रुप का बटन है, इसमें बहुत इजीली आपको जो ग्रुप क्रिएट करना है उसका नाम एंटर कर दीजिए ताकि आपका उसके अंदर आप फिर प्रोडक्ट्स ऐड कर पाएंगे। जैसे हमने ऑटो पार्ट्स नाम से एक ग्रुप बनाया है, ये एक ग्रुप है जिसमें अभी ज़ीरो प्रोडक्ट्स है। इसे बहुत इजीली अपडेट भी किया जा सकता है और बाद में अगर आपको डिलीट करना है तो डिलीट भी इजीली किया जा सकता है। अभी हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे हम हमारे प्रोडक्ट्स इजीली ऐड कर सकते हैं। ऐड प्रोडक्ट के बटन पे क्लिक करके कोई भी आइटम सिलेक्ट कर लीजिए और इसको डिफ़ॉल्ट क्वांटिटी एंटर कर लीजिए और ऐड प्रोडक्ट बटन पे क्लिक करते ही ये प्रोडक्ट इस ग्रुप में ऐड हो जाएगा। इस तरीके से आपको इस ग्रुप में लगने वाले सभी आइटम्स आप सिलेक्ट करके डिफ़ॉल्ट क्वांटिटी एंटर कर सकते हो ताकि इस ग्रुप में ये सारे प्रोडक्ट ऐड हो जाएंगे। डिफ़ॉल्ट क्वांटिटी किस तरीके से काम आती है वो भी हम देखेंगे। जैसे अगर हमें इस आइटम की क्वांटिटी टेन लगती है इनवर्ड आउटवर्ड करते समय तो हम इसको टेन कर देंगे डिफ़ॉल्ट। इस तरीके से सारे प्रोडक्ट्स ऑटो पार्ट्स में ऐड हो चुके हैं। आप इन्हें रिमूव भी कर सकते हैं। अगर सिलेंडर को रिमूव करना है तो रिमूव दिस प्रोडक्ट कर दीजिए ताकि ये रिमूव हो जाएगा। इस तरीके से अब ये ग्रुप बन चुका है। अब जब भी हम कोई इनवर्ड या आउटवर्ड एंट्री करेंगे तो बहुत इजीली ये ग्रुप हम सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट ग्रुप का ऑप्शन है। अब आप देख सकते हो इस ग्रुप में चार प्रोडक्ट्स है। इस ग्रुप को सिलेक्ट करते ही आप देख सकते हो कार्ट में ये चार प्रोडक्ट ऐड हो चुके हैं उनके डिफ़ॉल्ट क्वांटिटी के साथ, और इजीली सबमिट करते ही इन चारों की इनवर्ड एंट्री अब हो चुकी है। जैसे अगर हम ट्रांजेक्शन्स में जाएंगे तो यहाँ पे इन चारों की एक साथ एंट्री हमें देखने मिल जाएगी। इसी तरीके से हम आउटवर्ड एंट्री भी कर सकते हैं। जैसे ऐड आउटवर्ड में गए, इसके बाद हमने सिलेक्ट ग्रुप से सिलेक्ट किया ग्रुप को, चार आइटम्स ऑटोमेटिक कार्ट में ऐड हो गए। अब यहाँ पे हम सबमिट करेंगे तो ये आउटवर्ड एंट्री इसकी बहुत इजीली हो गई है। आप देख सकते हो यहाँ पे ट्रांजेक्शन्स में जाएंगे तो यहाँ पे अब चार आउटवर्ड की एंट्रीज हो चुकी है।
और इस तरीके से हमने देखा कि किस तरीके से आप प्रोडक्ट ग्रुप्स को इजीली FullStack Inventory में यूज़ कर सकते हो। नेविगेशन में ऑप्शन मिलता है जिससे आप आपके मल्टीपल प्रोडक्ट ग्रुप्स बना सकते हो। उस ग्रुप में आपको जो जो प्रोडक्ट्स ऐड करने वो कीजिए और इजीली आपकी एंट्रीज कीजिए।